हेलो दोस्तों मेरे चैनल में आपका फिरसे स्वागत है ये वीडियो पार्ट है मेरे construct 3 beginner tutorials का how to make games without coding so इस वीडियो में मैं आपको construct 3 का एक basic सा introduction देने वाला हूँ शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दू कि मैं जो version यूज कर रहा हूँ वो paid version है construct 3 का तो इसके लिए मैं यहां से login करूंगा guest account नहीं है मेरा मैं यहां पर मेरा personal account खरीद के रखा है so इसमें मैं login करता हूँ और मैं सारे के सारे tutorials जो है वो मेरी इस personal account के थ्रू ही आपको दिखाने वाला हूँ तो मेरे account में कोई restrictions नहीं है अगर आपको अपने account में कोई restrictions नहीं चीए तो आपको construct 3 का license खरीदना पड़ेगा बहुत ही सस्ता है मैंने पिछले वीडियो में explain भी कर रखा है तो अगर आपने वो वीडियो नहीं दिखा तो इसको देख लीजे खेर इस वीडियो में मैं आपको यह सारे जो यहां पर templates दिख रहे है game demos, templates, beginner examples और यह सारी चीजे तो इस में से जो templates वाला part है इसमें एक template मैं आपको open करके लिखाऊंगा जिससे हम project का structure समझेंगे और interface कैसा है basically वो समझेंगे so शुरू करते है templates के साथ car lanes वाला template है उसको हम या तो preview कर सकते है या तो open कर सकते है preview करेंगे तो आप में यह चीज दिखाएगी कि यह game exactly क्या है तो मैंने preview press किया है तो यह देखो यहां पर एक car चल रही है और अभी देखते है कि इसके जो project structure है वो क्या है so यहां पर आके मैं open project करता हूँ और जैसे मैंने open project किया यहां पर मेरा पुरा का पुरा जो project है वो open हो गया इसको अभी आप left hand side में देखोगे तो कुछ चीज़े है properties मतलब इस game की सारी details यहां पर देख सकते हो game का नाम है इसका version description अगरा डाल सकते हो id और यह सारी चीज़े थोड़ी advance है मतलब android में अगर आप इसका package ने मगरा देना चाहते हो अगर आप android build बना रहे हो तो वहां पर यह सारी चीज़े आप डाल सकते हो खुद का email id डाल सकते हो website डाल सकते हो background के color set कर सकते हो startup layout और यह सारी चीज़े यहां पर mentioned है और यहां पर right hand side में project structure mentioned है project structure के अंदर आपका पूरा का पूरा folder आपको दिखेगा यह folder के अंदर आपके सारे के सारे सब folders है इसके अंदर differentiate किया गया है layout है, event sheets है, object types है families, icons, fonts और यह सारी चीज़े उसके नीचे हमें एक दिखता है layers so layers क्या है layers basically आप अलग-अलग layers बना सकते हो जिसमें road का अलग layer रहेगा यह सारे अपने game objects का अलग layer रहेगा basically differentiation है जैसे आप बोलते हो कि UI user interface की चीज़े एक अलग layer पे होगी game के जो objects है वो सारे अलग layers पे होगे तो यह सारी जो चीज़े हमें अलग-अलग रखनी है ताकि हम properly differentiate कर पाए तो यह सारे layers में हम लोग arrange कर सकते है बहुत सारी चीज़े इसमें ऐसी है कि properly folders के अंदर organized है यहाँ पे अगर आप देखोंगे तो layout है, event sheets है, object types तो एक एक करके explore layout exactly क्या है अगर आप यहाँ पे देखो layout इसके उपर double click करो तो फिर आपको left hand side में इसकी properties दिख जाएगी यहाँ पे आपको दिखता है इसका नाम है layout one event sheet event sheet का मतलब यह है कि इसके अंदर का आपका जो भी running functionality है, वो सारी की सारी चीज़े event sheet के अंदर रहती है अगर आप right hand side में फिर से आके देखो तो यहाँ पे अगर मैं इसको expand करूँ तो यहाँ पे कुछ एक event sheet one करके लिखा हुआ है और layout one के उपर मैंने क्लिक कर रखा है तो यहाँ पे left hand side में properties के अंदर आपको event sheet के tab में event sheet one दिख जाएगा इसका मतलब यह है कि जो भी चीज़े layout one के अंदर run होगी वो सारी की सारी चीज़े defined है event sheet one के अंदर अभी देखते event sheet one कैसी दिखती है तो इसके उपर यह tab के उपर मैं click करूंगा या फिर हम यहाँ पे double click करके भी event sheet को open कर सकते है तो जैसी मैंने open किया यहाँ पे आप देखके शायद थोड़ा भॉखला जाओगे कि यह सारी चीज़े क्या है बहुत सारी नई नई चीज़े है basically अगर मैं आपको simple तरीके में समझाने जाओ तो यह सारी की सारी चीज़े के अंदर अपनी पूरी के पूरी गेम का functionality है आप देख सकते हो यहाँ पे on start of layout is crashed, road road का why, keyboard button press यहाँ पे देख सकते हो right arrow है और यहाँ पे left arrow है तो right arrow अगर हम press करेंग तो player कहाँ पे जाना चीए वो सारी चीज़े यहाँ पे defined है left दबाएगे तो कहाँ पे जाना चीए down दबाओगे तो क्या होना चीए और gameplay के अंदर हर second में क्या होना चीए और यहाँ पे आप देख सकते हो global number भी defined है मतलब हम अगर unity में अगर आपको experience है तो global integers या फिर global booleans यह सब जो basic programming के concepts है अगर आपको programming आता है तो आपको definitely help हो जाएगी अगर आपको programming नहीं भी आता तो भी कोई दिक्कत नहीं है आपको यह सारी चीज़े easily समझ जाएगी आप बस इस tutorial को properly follow करो सारे के सारे parts देखो और आपको मैं guarantee के साथ कहता हूँ कि आपको end तक पूरा का पूरा construct 3 समझ में आ जाएगा फिर से आते layout 1 के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे layout 1 के अंदर अपने सारे के सारे objects है road है यहाँ आप तो आपको part part दिखेंगे यह अपनी car का एक object है यह वाली car है और बहुत सारी ऐसी objects आपको दिख जाएंगे तो जो भी आपके game के अंदर objects होंगी वो सारे के सारे आपके इस layout 1 के अंदर आपको visibly दिखेंगे और हम देखते अभी layout 1 के अंदर properties क्या क्या है यहाँ पर आप देख सकते हो इसका नाम है event sheet जो मैंने आपको explain किया फिर यह जो size है यह भी आपे mention की है size है 480 x 854 size का मतलब यह है कि यहां से लेके यहां तक इतना जो block है वो आपके phone का जो dimension है resolution है वो यहाँ पर notify करता है और यहां पर कुछ एक चीज है margins margins हम लोग कहां पर use करेंगे किसी और पार्ट में देखेंगे tutorial series के बट फिलाल के लिए आप यह धान रखो कि margins भी हमारे बहुत काम आने वाली है आप इसके अंदर चाहे तो effects add कर सकते हो यहां पर देखते इसे ही है बट सारे objects के बारे में यह event sheet को in detail हम लोग कैसे scratch से बना सकते हैं यह सारी चीज़े हम next video में सीखेंगे अभी फिलाल के लिए मैं को आपको बस introduction देना था कि layout क्या है event sheet क्या होते है size क्या होता है event sheet कैसे related है layout से तो I hope इस वीडियो से आपको थोड़ी clarity मिल खई होगी की construct 3 का project folder structure कैसा होता है layout क्या होते events क्या होता है layers क्या होते है अब इसके अगले वीडियो में हम पूरा का पूरा एक नया scratch safe project बनाएंगे जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक simple game बना सकते हो construct 3 के अंदर layouts और एक simple event sheet को use करके तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक like button प्रेस कर दीजे मेरे चैनल को पहली बार ढून रहे हो तो subscribe कर दीजे और वो bell icon दबाद दीजे ताकि आप मेरे अगले वीडियो को मिस नहीं कर पाओ मैं games और game development related काफे सारे वीडियोस बनाता हूँ इस वीडियो के लिए इतना ही मैं मिलता हूँ आपको मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए नास कर दानो